इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का वनडे मैच की शुरुआत हो चुकी है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि भारत का इस मैच के मुकाबले में कैसा प्रदर्शन होने वाला है। साथ ही ये भी बताने वाले हैं कि इस मैच में कौन किस पे कितना भारी पड़ने वाला है। उनसे पहले भारतीय टीम को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इंग्लैंड के खिलाफ टी सीरीज जीतने के बाद अब भारतीय टीम के सामने वनडे सीरीज जीतने की चुनौती है। जी हाँ दोस्तों, दोनों टीमों के बीच आज ऑकलैंड में पहला वनडे खेला जा रहा है। सीनियर खिलाड़ी इस सीरीज में नहीं खेल रहे हैं। शिखर धवन की इस कप्तानी में युवा टीम इंडिया मैदान में उतरी है। वहीं न्यूजीलैंड का कमान केन विलियम्सन संभाल रहे हैं। इसी बीच टॉस हारकर पल्ले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने धीमी शुरुआत की है। कप्तान शिखर धवन और उनके ओपनिंग जोड़ीदार शुभम गिल संभल कर बल्लेबाजी कर रहे हैं। अभी फिलहाल छह ओवर के बाद भारत का स्कोर बिना किसी नुकसान के तेईस रन हो चुका है। शिखर धवन ने बीस गेंदों में बारह रन और शुभमन गिल ने सोलह गेंदों में दस रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं। भारतीय टीम का पूर्व बल्लेबाज कप्तान शिखर धवन ने अच्छा प्रदर्शन करते हुए अर्धशतक पूरा किया। इस मैच के दौरान उन्होंने तिरसठ गेंदों में पचास रन पूरे कर लिए। शुरुआत समय में तो शिखर धवन की प्रदर्शन अच्छा नहीं रही, बल्कि बाद में उन्होंने अच्छी गति से रन बनाए हैं। इस तरह से भारतीय टीम का स्कोर बिना किसी नुकसान के सौ रन के पार जा चुका है। अभी फिलहाल बाईस ओवर के बाद भारत का स्कोर बिना किसी नुकसान के एक सौ तेरह रन हो चुका है। एक सौ चौबीस रन का स्कोर पर भारतीय टीम का पहला झटका भी लग गया। शुभम गिल ने पैंसठ गेंदों में पचास रन बनाकर आउट हो चुके हैं। लॉकी फर्ग्यूसन की गेंद पर डोन कॉनवे ने उनका कैच पकड़ा। उन्होंने अपनी पारी के दौरान तीन छक्के और एक चौका लगाया था। कुछ रन बनाने के बाद शुभम गिल के बाद शिखर धवन भी अर्धशतक लगाकर आउट हो चुके हैं। शिखर धवन ने सतहत्तर गेंदों में बहत्तर रन बनाकर पवेलियन लौट चुके हैं। टीम सऊदी की गेंद पर फिन एलन ने उनका कैच पकड़ा। चौकी की महारथी कहे जाने वाले शिखर धवन ने अपनी पारी के दौरान तेरह चौके लगाए हैं। अब श्रेयस अय्यर और ऋषभ पंत ने बल्लेबाजी कर रहे हैं। इस तरह से भारत का स्कोर सत्ताईस ओवर के बाद दो विकेट के नुकसान पर 140 रन है। ऋषभ पंत ने एक बार फिर से फेल हो चुके हैं। उन्होंने इस मैच के दौरान तेईस गेंदों में पंद्रह रन बनाकर आउट हो चुके हैं। ऋषभ पंत ने लॉकी फर्गुसन की छोटी गेंद को पुल करने के प्रयास में अपने स्टंप्स में खींच लाए और इस कंडीशन से गुजरते हुए उसने बोल्ड आउट हुआ। भारत का अच्छा प्रदर्शन न होते हुए सूर्य कुमार यादव भी चार रन बनाकर आउट हो चुके हैं। टी ट्वेंटी में कमाल करने के बाद उसने वनडे में कुछ खास नहीं रन बना पाए। इस तरह से चौंतीस ओवर के बाद भारत का स्कोर चार विकेट के नुकसान पर एक सौ पैंसठ रन है। दोस्तों अच्छी खबर ये है कि चार विकेट के नुकसान पर भारत का स्कोर दो सौ रन के पार जा चुका है। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि चालीस ओवर के बाद भारत का स्कोर चार विकेट के नुकसान पर दो सौ दस रन है। वनडे सीरीज मैच के दौरान भारत का अच्छा प्रदर्शन नहीं होते हुए भी अच्छा रन बना चुके हैं, क्योंकि दो सौ चौवन रन के स्कोर पर भारत का पांचवा झटका भी लग गया, क्योंकि संजू सैमसन ने अड़तीस गेंदों में छत्तीस रन बनाकर पवेलियन लौट चुके हैं। उन्होंने अपनी पारी में चार चौका लगाए और एडम मिलने की गेंद पर एलन फिलिप्स ने उनका कैच पकड़ा। तीन सौ रन का स्कोर पर भारत का छठा विकेट भी गिर गया, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने छिहत्तर गेंदों में अस्सी रन बनाकर आउट हो चुके हैं। सऊदी की गेंद पर डेवन कॉनवे ने उनका कैच पकड़ा। अय्यर ने अपनी पारी में चार बड़े चक्के और चार बड़े छक्के लगाए। इस तरह से पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड के सामने तीन सौ सात रन का लक्ष्य रखा है। अंत के ओवर में वाशिंगटन सुंदर ने तेईस रन बनाकर भारत का स्कोर तीन रन के पार पहुंचा दिया है। अब यहाँ से होती है न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी की शुरुआत। 35 रन के स्कोर पर न्यूजीलैंड का पहला विकेट गिरा। शार्दुल ठाकुर ने फिन एलन को विकेट कीपर ऋषभ पंत को हाथों कैच कराया। एलन ने 25 गेंद में 22 रन बनाए थे। इस तरह से 8 ओवर के बाद न्यूजीलैंड का स्कोर एक विकेट के नुकसान पर 35 रन है। भारत की ओर से अच्छी बॉलिंग होती हुई अड़सठ रन के स्कोर पर न्यूजीलैंड का दूसरा विकेट भी गिर गया। यहाँ भी उमरान मलिक ने डेवोन कॉनवे को 24 रन के स्कोर पर विकेट कीपर ऋषभ पंत को हाथ कैच कराया। अपने पहले वनडे मैच में ही उमरान मलिक ने शानदार गेंदबाजी की है। वह अब तक दो विकेट ले चुके हैं। उन्होंने डेरिल मिशेल को दीपक हुडा के हाथों कैच कराकर भारत को तीसरी सफलता दिलाई थी। मिशेल ने 16 गेंदों में 11 रन बनाए थे। अभी फिलहाल न्यूजीलैंड की ओर से बल्लेबाजी करते हुए केन विलियम्सन और टॉम लाथम क्रीज पर हैं। इस तरह से 21 ओवर के बाद न्यूजीलैंड का स्कोर तीन विकेट के नुकसान पर तिरानवे रन है। मैच का दमदार मुकाबला होते हुए केन विलियम्स और टॉम लाथम की शानदार बल्लेबाजी के चलते न्यूजीलैंड का स्कोर तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ रन के पार जा चुका है। ये दोनों बल्लेबाज बेहतरीन लय में खेल रहे हैं और अब आसानी से रन बटोर रहे हैं। इसी के साथ सैंतीस ओवर के बाद न्यूजीलैंड का स्कोर तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ रन पार जा चुका है। सिर्फ अकेले टॉम लाथम और केन विलियम्सन के बीच दो सौ रन की साझेदारी हो चुकी है। इस जोड़ी ने शानदार बल्लेबाजी कर मैच को एक तरफा कर दिया है। टॉम लाथम वनडे में न्यूजीलैंड के लिए भारत के खिलाफ सबसे बड़ी पारी खेल रहे हैं। ऐसे कंडीशन से गुजरते हुए अब कीवी टीम ने जीत के करीब पहुंचने वाली है। आज के इस मैच में न्यूजीलैंड ने भारत को सात विकेट से हराकर तीन मैच के सीरीज में वन जीरो की बढ़त बना ली है। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड के सामने 307 रन का लक्ष्य रखा था। इसके जवाब में कीवी टीम ने सैंतालीस ओवर एक गेंद में तीन विकेट खोकर 309 रन बनाए और उसने आसानी से इस लक्ष्य को हासिल कर लिए। इस तरह से न्यूजीलैंड के लिए केन विलियम्सन और टॉम लाथम ने शानदार बल्लेबाजी की और दोनों ने दो सौ इक्कीस रन का रिकॉर्ड साझेदारी की और अपनी टीम को जीत दिलाई। आज के लिए बस इतना ही। यदि VIDEO अच्छा लगा तो VIDEO को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर क्रिकेट से रिलेटेड जानकारियां मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।